नमस्कार, कैपिटल टीवी देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साथ रोहित कुमार। उत्तर प्रदेश के Gorakhpur से ठगी का हैरान करने वाला मामला सामने आया है, जहाँ एक शख्स ने एक व्यापारी से लाखों रुपए ऐंठ लिए हैं, जिसके बाद पीड़ित का आरोप है कि आरोपी शख्स ने उससे विधायक का खास आदमी बताकर लाखों रुपए का चूना लगा दिया है। फिलहाल पुलिस इस मामले की जांच में जुटी हुई है। क्या कुछ है पूरा मामला, जानने के लिए देखिए हमारी ये खास रिपोर्ट। उत्तर प्रदेश के Gorakhpur से ठगी का चौंकाने वाला मामला सामने आया है। यहाँ एक शख्स ने खुद को विधायक का करीबी बताकर एक व्यापारी से अंठावन लाख रुपए ऐंठ लिए हैं। पीड़ित का आरोप है कि आरोपी शख्स ने उससे कहा कि वो विधायक का खास आदमी है, फिर लाखों रुपए का चूना लगा दिया। घटना जंगहा थाना क्षेत्र के राघवपट्टी गांव की है। पीड़ित व्यक्ति का नाम जितेंद्र साहनी है। जितेंद्र साहनी ने पुलिस को अपनी शिकायत में बताया कि काम के सिलसिले में लगभग 10 साल पहले वो विशाखापत्तनम शिफ्ट हुए थे। यहाँ कई कामों में अपनी किस्मत आजमाने के बाद वो फर्नीचर का बिजनेस करने लगे। यह काम काफी अच्छे से चल रहा था। जितेंद्र साहनी के मुताबिक करीब तीन साल पहले बड़हलगंज क्षेत्र का रहने वाला एक युवक विशाखापत्तनम पहुंचा था। इस दौरान उस व्यक्ति की मुलाकात जितेंद्र साहनी से हुई। Gorakhpur का होने के नाते जितेंद्र साहनी ने उसकी आवभगत की। वह युवक खुद को बड़हलगंज क्षेत्र का काफी प्रभावशाली व्यक्ति बता रहा था। उस व्यक्ति ने जितेंद्र से कहा कि वह बालू खनन का काम करता है और तो और उसके पास विधायक का काफी सपोर्ट भी है। इस वजह से उसके काम में कोई भी दूसरा अधिकारी हस्तक्षेप नहीं करता। उसको अपने काम से काफी अच्छी इनकम होती है। जितेंद्र साहनी की माने तो शख्स ने अपने साथ विधायक की फोटो भी दिखाई और कहा कि विधायक उसकी सलाह के बिना कोई काम नहीं करता, उसकी राय जरूर लेते हैं, ऐसे में उनका भरपूर सपोर्ट भी है। शख्स ने आगे कहा कि वह गांव से दूर आकर काम कर रहे हैं, यहां आपको ज्यादा खास लाभ नहीं होगा, अगर उसके साथ पैसा लगाएंगे तो काफी लाभ मिलेगा। उसकी सारी बातों पर विश्वास करके जितेंद्र साहनी ने उसे अलग-अलग खातों से 50 लाख रुपए भेज दिए। इसके बाद जब शख्स ने विधायक के नाम पर 8 लाख रुपए नगद मांगे तो वे भी दे दिए गए। जितेंद्र साहनी से पैसा लेकर वह शख्स काफी दिनों तक व्यापार में पैसा लगाने की बात करता है। उसने जितेंद्र साहनी से कहा कि आपका पैसा बढ़ता जा रहा है, इसे जोड़कर एक बार ही आपको करोड़ों रुपए दिए जाएंगे। जितेंद्र साहनी के मुताबिक वह शख्स ऐसा 2 साल तक करता रहा। इस दौरान जितेंद्र साहनी जब उसके गांव गए तो वहां उन्होंने देखा कि शख्स ने कई नए ट्रैक्टर, ट्रॉली और बोलेरो गाड़ी आदि खरीद ली है। वह अपना बिजनेस तो कर रहा है, लेकिन उसमें जितेंद्र साहनी को कोई हिस्सेदारी नहीं दी गई है। इस दौरान जब जितेंद्र साहनी ने उससे अपने पैसे वापस लेने की बात कही तो शख्स जितेंद्र साहनी को धमकाने लगा और कहा कि उसकी पहुंच ऊपर तक है, वह उसे फर्जी मुकदमे में फंसवाकर जेल भेज देगा, जिसमें उसकी कभी जमानत नहीं हो पाएगी।
पीड़ित का कहना है कि आरोपी ने विधायक के करीबी एक व्यक्ति के खाते में भी कुछ पैसे मंगवाए थे, जिसका प्रमाण उसके पास है। बैंक खाते से सारे लेन देन का प्रमाण और स्टेटमेंट पुलिस को सौंप दिया गया है। वहीं इस मामले में एसएसपी डॉक्टर गौरव ग्रोवर ने बताया है कि पीड़ित की शिकायत के आधार पर मामला बड़हलगंज पुलिस को सौंप दिया गया है। फिलहाल पुलिस मामले की जांच में जुटी है। अभी के लिए इतना ही। आप देखते रहिए capital TV uttar pradesh. नमस्कार।